तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा इस तरीके की वीडियो आप अपने मुबाइल फोन से कैसे बनाओगे दोस्तों इस तरीके की वीडियो इंस्टाग्राम रिल्स पर बहुत ही तेजी से वाइरल हो रही है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आखिरकार आप ऐसी वीडियो आपने मुबाइल फोन से कैसे बनाओगे तो दोस्तों उसके लिए आपको एक अप्लिकेशन की जरूरत पढ़ेगी जिसका नाम है कैपकट आप तो दोस्तों मैंने इस आप का लिंक आपने टेलीग्राम चैनल पर दे दिया है तो दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो दोस्तों उसके लिए simply सबसे पहले आपको कैपकट आपको open कर लेना है open करने के बाद आपको new project पर click कर देना है इस पर click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर उपर एक option मिल जाएगा album का आपको इस पर click कर देना है और दोस्तों आपने आपनी photo जिस folder में रखी हुई है तो दोस्तों आपको उस folder को select कर लेना है जैसे कि मैं यहाँ पर folder select कर लेता हूँ इस पर click करने के बाद आपको यहाँ से आपनी 4-5 photo select कर लेनी है जैसे कि मैं यहाँ पर select कर लेता हूँ उसके बाद आपको नीचे एक option मिल जाएगा add का आपको इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद दोस्तों आपको एक music की जरूरत पड़ेगी तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर आइडियो पर click कर लेना है लेकिन आइडियो पर click करने से पहले आपको play store open कर लेना है और आपको यहाँ पर search बार में टाइप कर देना है turbo bpn जैसी आप टाइप करोगे तो दोस्तों यहाँ से आपको turbo bpn app को install कर लेना है मैंने पहले सही से install करके रखा हुआ है तो चलिए मैं इसे open कर लेता हूँ दोस्तों open करने के बाद आपको turbo bpn को connect कर लेना है connect क्यों करना है क्योंकि दोस्तों इंडिया में कैपकट app बैन है और यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा IDEO आपको इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद आपको sound के option पर click कर देना है click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके सा loading लेगा दोस्तों अधि आप bpn connect नहीं करोगे तो यहाँ पर दिखाएगा no internet connection तो दोस्तों आपको VPN जरूर कनेक्ट कर लेना है उसके बाद आपको यहां पर एक option मिल जाएगा from device आपको इस पर क्लिक कर देना है और दोस्तों मैंने इस idea का link भी आपने telegram channel पर दिया हुआ है तो दोस्तों आप वहां से जाकर इसे आसानी से download कर सकते हो दोस्तों इस idea का मैंने नाम रखा हुआ है camera.mp3 आप इसे download कर लेना फिर दोस्तों यहां पर आपको एक option मिल जाएगा match cut आपको इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको जहां beat दिखती है जहां पर आपको ऊपर थोड़ा दिखता है वहां पर आपको एक beat लगा देना फिर दोस्तों आपको इसी तरीके से सभी में यहाँ पर इस तरीके से लगा देना जैसे मैं लगा रहा हूँ तो दोस्तों लगाने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस लिखाई देगा अब आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा right का आपको इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद दोस्तों आपने जहां पर point रखा हुआ है वहां पर आना है और दोस्तों आपने जो photo select किया हुआ है उस पर click कर लेना है फिर आपको यहां पर एक option मिल जाएगा split का आपको इस पर click कर देना है और दोस्तों जो last का part है उसे delete कर देना है इसी तरीके से आपने जहां पर point लगाए हुई है तो दोस्तों वहां का part आपको इसी तरीके से cut कर लेना है और delete कर देना है जैसे कि मैं आपर फटा-फट कर लेता हूँ फिर मैं आपको आगे बताता हूँ कि क्या करना है तो दोस्तों हमने यहाँ पर cut कर लिया है अब आपके जो photo बैसे हैं आपको उन्हें delete कर देना है जैसे कि मैं यहाँ पर delete कर चुका हूँ फिर दोस्तों आपको यहाँ पर last के part में आ जाना है और यहाँ पर एक watermark आएगा आपको इसे भी delete कर देना है delete करने के बाद आपको पहले photo पर click करना है और इसे कुछ इस तरीके से zoom कर लेना है ताकि आपकी photo अच्छी बने तो दोस्तों मैं यहाँ पर इसे zoom कर लेता हूँ जूम करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा दोस्तों अब आपने जो photo select किया हुआ तो दोस्तों आपको आपने पहले photo पर click कर लेना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर एक option मिल जाएगा animation आपको इस पर click कर देना है और दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि VPN connect होना चाहिए, तभी वर्ब करेगा फिर आपको यहाँ पर in animation पर क्लिक कर देना है, इसी तरीके से आपको अपने सभी फोटो पर लगा देना है, अब दोस्तों यहाँ पर आपकी वीडियो बनकर रेडी हो जाती है, मैं इसे प्ले करके आपको दिखा देता हूँ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फिर दोस्तों अब आपको करना क्या है उपर एक आपशन मिल जाएगा एरो का आपको इस पर क्लिक कर देना है और इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है तो दोस्तों मैं आपको झाल झाल झाल